नमस्कार आप देख रहे हैं इसाफ की आवाज मैं पूनम हाजीरू एक नए खबर के साथ बीते दिन बाग बेडा थाना अंतरगत राम नगर के रहने वाले राजु सिंग उर्फ सबजी राजु के हत्या में शामिल चारो अभियुक्तों को पुलिस ने गिरफतार कर जेल भेज दिया है बताया जाता है कि मृतक राजु सिंग भी कई आप राधिक मामलों में जेल जा चुका है जिसमें हत्या मार पीट फाइरिंग सहित कई आप मामलों में वह आरूपी रहा है पिछले कुछ दिनों पूर्व हीवा जेल से छूट कर आया था और बाग बेड़ा में सबजी विक्री करता था बावजू चोटी मोटी घटना को अंजाम दे रहा था ऐसी ही एक घटना पिछले दिनों एक यूवक के साथ घटी जब उसने उससे मार पीट कर रुपए चीन लिये और उसके मुह में पेशाप कर दिया था यही घटना उसकी हत्या का मुख्य कारण बना और एक साजिश के तहट अजे कुमार अंकित उर्फ जादू बादल कुमार शर्मा उर्फ मोटू और राहुल कुमार मंडल उसे शनिवार देर शाम घर से बुला कर ले गए और रेलवे पानी टंकी के समीब अर्ध निर्मित भवन के पीछे बैट कर उन लोगों ने पहले उसे खुब शराब पिलाई जिसके बाद सभी आरोपियों ने उस पर चापड और चाकू से वार कर उसके हत्या कर दी इस घटना के कुछ घंटों में ही पुलिस ने चारो अभियुक्तों को गिरफतार कर लिया और उन पर कानूनी कारवाई करते हुए न्याये खिरासक में भेज दिया घटना में शामिल चारो अभियुक्तों को घटना को अंजाम देने का कोई मलाल नहीं है उनका मानना है कि अम्रितक राजु की नियत और शेत्रे के लोगों के प्रतिक गतिविधी अच्छी नहीं थी अगर कुछ दिन और वह रहता तो शेत्रे के लोग काफी त्रस्थ हो जाते और इसलिए उन लोगों ने उसकी हत्या करती अभी के लिए बस इतना ही दिन भर की ताचा अपडेट के लिए हमारे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और सेर करना न भूदे करना न भर कर दोता है इसलिए कर यदी दिन भर के लिए उनल को लिए झाल कर दो पर दोच्छी झाल कुछ दोदी देत्रे के लिए कर दोदी के लिए कि गला।